Hello everyone, welcome back to the channel. बच्चों, आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का आपका जितना भी सिलेबस रिड्यूस हुआ है 2021-22 का English Medium वाला सिलेबस आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ आज के वीडियो में। हिंदी मीडियम का पूरा का पूरा सिलेबस टेंथ क्लास का मैंने डाल दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, या फिर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे तो फर्स्ट वीडियो जो आएगा आपको मिल जाएगा, जिसमें कि टाइम स्टैम्प लगा हर सब्जेक्ट का देख सकेंगे, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, टेलीग्राम के चैनल में वीडियो की लिंक है और पीडीएफ भी डाला हुआ है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको वादा किया था कि आपको English Medium का भी प्रोवाइड करूंगा Reduced Syllabus, तो आज के वीडियो में आपका टेंथ का English Medium का पूरा Reduced Syllabus A to Z समझाऊंगा और आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। तो पहले अच्छे समझ लें, इसके बाद आप स्क्रीनशॉट लेते जाएँ या फिर अपने बुक में टिक करते जाइएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को, और चैनल पर भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी प्रकार के अपडेटेड वीडियोस और आपके एग्जाम्स की तैयारी वाले वीडियोस पाने के लिए। चलिए शुरू करते हैं आज इसकी वीडियो को। तो सबसे पहले आपको हिंदी सब्जेक्ट का देखें तो हिंदी सब्जेक्ट का हालांकि आपको पता है, तो हिंदी सब्जेक्ट का मैं नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि हिंदी सब्जेक्ट का आपको पीडीएफ मिल गया होगा, ठीक है। इंग्लिश का भी आप देख सकते हैं इस तरीके से है, ठीक है। तो थोड़ी थोड़ी बस देख लें, मुझे कोई ज़्यादा वो नहीं है, आप जाके उसमें देख लेना, आप पीडीएफ मिला टेलीग्राम के चैनल पर, ठीक है, या फिर हिंदी मीडियम वाला वीडियो देख लीजिएगा। संस्कृत का भी बताने की जरूरत नहीं है, मेन चीज़ है ये ये चैप्टर्स, ठीक है। तो English Medium में जो मैथ्स का चैप्टर है, मैथ्स जिसमें कि चैप्टर वन रियल नंबर्स में से आपका क्या रिड्यूस हुआ है 1.3, यानी कि रिविजिटिंग इरेशनल नंबर, और 1.4 irrational revisiting rational number and their decimal explanation, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको डिलीट हो गई, इससे आने वाले सवाल भी आपके नहीं आएंगे, क्लियर हो रहा है। तो चैप्टर वन से ये डिलीट हो गया है। इसके बाद चैप्टर टू की बात करें तो चैप्टर टू पॉलीनोमियल से डिविजनल अल्गोरिदम ऑफ पॉलिनोमियल ये आपका डिलीट हो गया है, ठीक है, 2.3, समझ में आ रहा है, जिसे कि हम आ, हिंदी में क्या बोलते हैं, चैप्टर टू का बहुपद, ठीक है, बहुपदों के लिए विभाजन, क्लियर हो रहा है। चलिए अगला देखिए चैप्टर थर्ड से pair of linear equation in two variables, ठीक है, आ, क्या है, रैखिक समीकरण युग्मों का, जो भी है हिंदी में आपको इंग्लिश में बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये वाला चैप्टर थर्ड से आपका क्या क्या डिलीट हुआ, 3.2 का graphical method of of method bot solution of a pair of linear equation, जो कि उसमें से क्या डिलीट हुआ कि क्वेश्चन रिलेटेड टू ग्राफ, और ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं आ गया आपके एग्जाम में, तो ये चीज़ आपको क्लियर रखनी है, ठीक है। और 3.6 से equation reducible to a pair of linear question in two variables, ठीक है, तो 3.6 से ये Topic आपका डिलीट हो गया है, समझ में आ रहा है। फोर्थ चैप्टर की बात करें अगर, तो इसमें क्वाड्रेटिक सॉरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन से आपका 4.3 यानी कि solution of quadratic equation by completing by the square, ये आपका डिलीट हो गया है चैप्टर फोर से 4.3 Topic, ठीक है। इसके बाद 4.5 इसमें अर्थमेटिक प्रोग्रेशन से आपका sum of first and term of an AP delete हो गया है, समझ में आ रहा है। 5.3।
इसके बाद सिक्स चैप्टर ट्रायंगल से आपका क्या डिलीट हुआ है, इसमें से 6.3 यानी कि criteria for similarity, similarity of triangles, ठीक है, तो ये आपका चैप्टर डिलीट हुआ है। Topic 6.4 areas of similar triangle, ये डिलीट हो गया है। समझ में आ रहा है? आगे साइंस सोशल साइंस सभी का दूंगा, ठीक है, बने रहो वीडियो पे और टिक करते जाओ या फिर लिखते चले जाओ, ठीक है। पीडीएफ हो सका अगर नहीं मिल पाया, नहीं सेंड कर पाया तो फिर आपको वो दिक्कत जाएगी, तो इसलिए टिक करते जाएं। चैप्टर 9 की बात करें, सम एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, ये आपको 9.1 हाइट एंड डिस्टेंस, ठीक है, ये आपका टॉपिक चला गया है height and distance some of application of trigonometry से। चैप्टर 11 से आपका कंस्ट्रक्शन, तो मैथ से भी बहुत सारे चैप्टर, मतलब बहुत सारे चैप्टर से टॉपिक्स डिलीट हुए हैं। कंस्ट्रक्शन से आपका चला गया है construction of tangent to a circle, ठीक है। फिर आपके 13 पॉइंट से चला गया है, 13 चैप्टर से आपका चला गया है सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम से आपका फ्रस्टम ऑफ कोन, ठीक है, फ्रस्टम ऑफ कोन ये टॉपिक आपका चला गया है। चैप्टर 14 यानी कि स्टैटिक से आपका चला गया है ग्राफिकल, 14.4 का ग्राफिट-, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ कम्युनिकेटिव फ्रीक्वेंसी, ठीक है, तो आपका 14 चैप्टर स्टैटिक से फोर, 14.4 चला गया है। इसके बाद हम देखें साइंस सब्जेक्ट का, विज्ञान का, आपका साइंस में से क्या गया है, तो चैप्टर थर्ड यानी कि मेटल एंड नॉन मेटल वाले चैप्टर से आपका topic 3.4 occurrence of metal 2, ठीक है, यहाँ से लेकर के 3.4.6 यानी कि रिफाइनिंग ऑफ मेटल्स, मतलब यहाँ से लेकर के अच्छे समझिएगा 3.4 से 3.4.6 तक, यानी कि ऑक्यूरेंस ऑफ मेटल से लेकर के रिफाइनिंग ऑफ मेटल तक आपका चल, चैप्टर चला गया टॉपिक। और फिर इसके बाद कॉरोजन से आपको स्टार्ट करना है। ये जो ग्रीन वाला लिखा है इसका मतलब यह है कि इस वाले टॉपिक से आपको पढ़ना है, स्टार्ट कर देना कॉरोजन से, ठीक है, यहाँ तक का डिलीट कर दिया गया है। समझ में आ रहा बात, समझ में आ रही बातें? नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, टेलीग्राम में मैं आपको और जो भी डाउट है तो इंस्टाग्राम पे बात कर लेना, ठीक है, जो चैप्टर समझ में ना आए। फिर इसके बाद चैप्टर 4 की बात करें, एक सेकंड, चैप्टर 4 तो हो गया ना शायद, हाँ चैप्टर 3 हुआ। चैप्टर 4 देखिए, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड से आपका चैप्टर फाइव, फोर पॉइंट टू पॉइंट टू से यानी कि चेन ब्रांचेज एंड रिंग से लेकर के 4.4.2 इसमें प्रॉपर्टीज ऑफ एथेनोइक एसिड तक चला गया है, ठीक है, ये चीज़ रिड्यूस कर दिया गया यहाँ से लेकर के 2 लगा है, मतलब यहाँ से four point four, four point two point two से 4.4.2 तक पूरा चला गया, बीच का सारा का सारा सिलेबस जितने भी 2 लगा है उसका मतलब है कि बीच का पूरा सिलेबस भी चला गया। इसके बाद आपका सोप एंड डिटर्जेंट से आपको कंटिन्यू कर देना, ग्रीन वाला जितना भी ये लिखा हुआ टॉपिक यहाँ से आपको स्टार्ट कर देना पड़ना, मतलब ये आपका सोप एंड डिटर्जेंट से एग्जाम आएगा, एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे। क्लियर हो रहा है। अगला देखिए चैप्टर 7 यानी कि कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, इसमें से 7.1.3 यानी कि हाउ आर टिश्यूज प्रोटेक्टेड से लेकर के इस 7.1.3 से लेकर के टिल द एंड, मतलब पूरा का पूरा सिलेबस इसमें से डिलीट कर दिया गया है 7.1.3 से लेकर के, और उसके पहले का आएगा, ठीक है, उसके बाद का पूरा एंड तक चला गया कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन से। क्लियर हो रहा है।
यार अगर समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दो यार, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर जरूर करना अपने क्लासमेट के साथ, जितने भी आपके क्लासमेट्स हैं उनके साथ शेयर करना मत भूलना। चैप्टर 9 का देखिए heredity and evolution, heredity and evolution से आपका चा-, 9.3 टॉपिक चला गया है, एवोल्यूशन से लेकर के पूरा टिल the end तक, ठीक है। और 9.3 के पहले का पढ़ेंगे 9 चैप्टर का, इसके बाद 9.3 से लेकर के एवोल्यूशन वाले चैप्टर से टॉपिक से लेकर के पूरा एंड तक डिलीट कर दिया गया है। समझ में आ रही बातें। इसके बाद चैप्टर 17 magnetic effect of electric current, ठीक है, magnetic effect of electric current का इसमें देखिए तो इसमें से आपका टॉपिक चला गया है 13.2.3, यानी कि magnetic field due to current through a circle loop, यहाँ से लेकर के एंड तक का पूरा डिलीट कर दिया गया है, ठीक है। 13.2.3 से पूरा डिलीट कर गया है लास्ट तक, और इसके पहले का 13.1 और 2.12 तक आपको पढ़ना है, ठीक है। यहाँ से मेन चीज़, यहाँ से इस वाले टॉपिक से आपको नहीं पढ़ना है एंड तक, क्लियर हो रहा है। इसके बाद चैप्टर 16 देखिए मैनेजमेंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है, मैनेजमेंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, जिसमें कि चा-, टॉपिक क्या है 16.4, यानी कि कोल एंड पेट्रोलियम छोड़कर पूरा लेसन डिलीट हुआ। यहाँ समझो, यहाँ मैंने इसीलिए कलर चेंज किया है, टिक लगा लेना कि कोल एंड पेट्रोलियम को पढ़ना है आपको, इसके अलावा जितना भी आपका है 16.4 के पहले का बाद का सारा का सारा आपका डिलीट कर दिया गया, ठीक है। तो कोल एंड पेट्रोलियम को पढ़ना है, ये चीज़ याद रखना है, ये लिखा हुआ है यहाँ। आप देखें सोशल साइंस का देखें, समझ में आ गई सोशल साइंस का जो भी टॉपिक जो भी क्वेश्चन है इंस्टाग्राम पे आके फॉलो करो ना, मैसेज करना, जवाब दूंगा। सोशल साइंस का देखो तो सबसे पहले हिस्ट्री का, हिस्ट्री में आपका क्या डिलीट होगा, जैसा कि आपको पता बुक्स चेंज हो गई हैं आपकी, तो सभी सब्जेक्ट है हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमी, ठीक है, ज्योग्राफी। हिस्ट्री से आपका क्या डिलीट हुआ है, चैप्टर 1 का the rise of nationalism in Europe, इसमें से आपका अच्छे समझना सोशल साइंस में इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, और कंफ्यूज हो जाएंगे पूरे। आपको यूट्यूब पर इसका आपको इस तरीके से, अ, एक्सप्लेनेशन नहीं मिलेगा English Medium में, इसलिए मैं बता रहा हूँ डिटेल से समझना। अब देखो इसमें क्या है कि पेज नंबर 13 यानी कि the age of revolution eighteen point thirty, sorry, eighteen thirty से 1848, इस वाले टॉपिक से लेकर के, मतलब ये भी याद रखना, इसमें पेज नंबर भी याद रखना, टॉपिक भी याद रखना। इस वाले टॉपिक यानी इस वाले पेज से लेकर के पेज नंबर 18 तक का पूरा डिलीट कर दिया गया है। इसके बाद का आगे पढ़ेंगे, ठीक है। इसके बाद का the making of Germany and Italy, यहाँ से आपको कंटिन्यू करना है, समझ रहे हो। पेज नंबर 13 ये वाले टॉपिक से पेज नंबर 18 तक डिलीट कर दिया गया है। और ये जो टॉपिक है the making of Germany and Italy, यहाँ से आपको कंटिन्यू करना है, ये आपको पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद का ये भी पढ़ना है, the making of Germany ये प-, ये भी पढ़ना है, इसके बाद का भी पढ़ना है। इसके बाद चैप्टर थर्ड का देखिएगा, इसमें the inter war economy, the inter war economy से टॉपिक का डिलीट हुआ है पेज नंबर 68, यानी कि जो टॉपिक है पोस्ट वॉर रिकवरी से लेकर के टिल the end, and तक का पूरा डिलीट कर दिया गया है, ठीक है।
पेज नंबर 68 यानी कि पोस्ट वॉर रिकवरी से लेकर के लास्ट तक का पूरा का पूरा चैप्टर डिलीट कर दिया गया है। समझ में आ रहा है पूरा टॉपिक चैप्टर थर्ड से। इसके बाद जियोग्राफी आ जाओ, और ये जो हिस्ट्री में था इतना ही था। अब जियोग्राफी का देखें, जियोग्राफी में कितना डिलीट हुआ है, तो वाटर रिसोर्सेज जो कि टॉप चैप्टर है आपका, इसमें से टॉपिक रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो कि पेज नंबर 29 से लेकर के 34 तक है, ठीक है, मतलब पेज नंबर 29 से लेकर के 34 तक का पूरा डिलीट कर दिया गया है। कुल मिलाकर ये कहें कि टिल the end, and तक का डिलीट कर दिया गया है, ठीक है। थोड़ा बहुत 34 के बाद अगर बचता है तो पढ़ना है, अगर नहीं बचा है तो नहीं पढ़ना है। कुल मिलाकर के rain water harvesting page number 29 से लेकर के पूरा डिलीट कर दिया गया है। समझ में आ रहा है? जो भी सवाल है इंस्टाग्राम पे मैसेज कर लेना। इसके बाद चैप्टर फोर देखो एग्रीकल्चर, इसमें से टॉपिक पेज नंबर 42 चला गया है, ठीक है, सॉरी पेज नंबर 42 यानी कि टेक्निकल एंड इंडस्ट्रियल रिफॉर्म से लेकर के, टेक्निकल एंड इंडस्ट्रियल रिफॉर्म से लेकर के लास्ट तक का पूरा डिलीट कर दिया गया है, पेज नंबर 42 से लास्ट तक का। समझ में आ रहा है? अगर पेज नंबर आपका इधर उधर है तो टॉपिक याद रखना कि टेक्निकल एंड इंडस्ट्रियल रिफॉर्म से लेकर के पूरा डिलीट किया गया है एग्रीकल्चर से। समझ में आ रहा है? अरे यार सांसें भर जाती हैं। कहने का मतलब यह है कि आपको पेज और टॉपिक के टॉपिक के जो नाम है उन सारी चीज़ें आपको कंफर्म नहीं याद रखनी है, वो भी आपके ध्यान रहे। इसके बाद चैप्टर 16 मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में ये टॉपिक जो है आपका चैप्टर 6 है, सॉरी चैप्टर 6, इसमें से टॉपिक पेज नंबर टॉपिक जो है पेज नंबर 71 से एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग से लेकर के पेज नंबर 78 तक का पूरा डिलीट कर दिया गया है। मतलब 71 से लेकर के 78 तक एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग को भी नहीं पढ़ना, इसके बाद का 78 तक नहीं पढ़ना। इसके बाद एनटीपीसी सोज the war वाला जो पेज है वो पूरा का पूरा आपको पढ़ना है, यहाँ से आपको कंटिन्यू करना। समझ में आ रहा है? इसके बाद देखिए चैप्टर नंबर 17 यानी कि life line of national income, life line of national income, इस टॉपिक क्या है पेज नंबर 88 यानी कि international trade to to till the end, international trade से लेकर के लास्ट तक का पूरा डिलीट कर दिया गया है, ठीक है, समझ में आ रहा है, पेज नंबर 88 से लेकर के पूरा लास्ट तक। इसके बाद ये रहा आपका आ, किसका रहा यार, ये आपका जियोग्राफी का, हाँ सॉरी जियोग्राफी का था ना, हाँ हिस्ट्री हो गया, जियोग्राफी हो गया। अब इसके बाद पॉलिटिकल साइंस, पॉलिटिकल साइंस में आपका चैप्टर फर्स्ट यानी कि पावर शेयरिंग में topic number page seven, page seven जो कि Khalil's dilemma, Khalil's dilemma topic से लेकर के जो कि पेज नंबर सेवन में है, इसमें से लेकर के ये मतलब ये पूरा सॉरी ये पूरा टॉपिक डिलीट हुआ खालिल्स डिलेमा, ठीक है, केवल खालिल्स डिलेमा टॉपिक डिलीट हुआ। अब पॉलिटिकल साइंस में कैसा है, पेज नंबर से मैटर नहीं है, जो भी टॉपिक इसमें लिखा गया है, जो भी टॉपिक मैं बता रहा हूँ डायरेक्ट केवल वही टॉपिक डिलीट हुआ बस। इसके बाद चैप्टर सेकंड में पावर शेयरिंग, ठीक है, इन चैप्टर जो भी चैप्टर्स बताए जा रहे हैं, जो भी टॉपिक्स बताए जा रहे हैं चैप्टर के, उन टॉपिक्स को नहीं पढ़ना है, जो बचा वो सब पढ़ना है। इसके बाद पावर शेयरिंग है डिसेंट्रलाइजेशन इन इंडिया, ठीक है, तो ये चीज़ आपको सेकंड में से आपको चैप्टर सेकंड से आपको decentralisation of India page number 24 में होगा, उसे आपको ये टॉपिक नहीं पढ़ना है।
इसके बाद chapter number eight, challenge to democracy. Challenge to democracy, इसमें टॉपिक क्या है? Reforming politics and redefining democracy. ये चैप्टर्स आपको नहीं पढ़ने हैं, ठीक है, चैप्टर नंबर एट से क्लियर हो रहा है। इसके बाद इकोनॉमी का देखिए, इकोनॉमिक्स का देखिए, अर्थशास्त्र का। अर्थशास्त्र में ज़्यादा कुछ डिलीट नहीं हुआ है। अर्थशास्त्र में आपका चैप्टर नंबर एट से ग्लोबलाइजेशन एंड इंडियन इकोनॉमी वाले चैप्टर से आपका टॉपिक क्या गया है? World trade organisation and the struggle for fair globalisation, ठीक है, the world trade organisation and the struggle for fair globalisation, ये ट्रेड, ये टॉपिक आपके चले गए हैं इस वाले चैप्टर से। क्लियर? तो सारे के सारे मैंने सब्जेक्ट्स आपको English Medium में बता दिए। जो भी क्वेश्चन करिए इंस्टाग्राम पे मैसेज करो और कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो तो कमेंट का भी रिप्लाई दे दूंगा, ठीक है। आने वाले जो भी आपके एग्जाम्स होंगे उनकी अपडेट, उनके एग्जाम की प्रिपरेशन, सारी चीज़ें और स्टडी मटेरियल, बहुत सारी चीज़ें आपके लिए हेल्प करने वाला हूँ, पूरी तरीके से आपके लिए प्रोवाइड करूँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो शेयर करना अपने क्लासमेट वाले ग्रुप के साथ, स्कूल वाले ग्रुप के साथ, ताकि जो भी वीडियोस हो आपके दोस्तों तक भी पहुंच सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद, जय भारत।